इस समय हम हैं नूरपुर, चौधरी चरण सिंह का गांव है ये, और यहाँ पर जिस तरह से इससे पिछले चुनाव में पूरा का पूरी ध्रुवीकरण हुआ था मोदी सरकार के पक्ष में, योगी सरकार के पक्ष में, इस बार तस्वीर थोड़ी सी उल्टी है। यहाँ पर यहाँ के निवासी बता रहे हैं कि जब यहाँ पर भाजपा के प्रत्याशी आए तो उन्हें यहाँ घुसने नहीं दिया गया, बहुत तगड़ा विरोध है।
जिन गांव वालों ने भाजपा प्रत्याशी का विरोध किया था, उन्हें भगाया था, अब उनके खिलाफ ही FIR हो गई है और यह धीरे-धीरे एक बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है गांव में। सबसे बड़ा सवाल भाजपा के लिए जो चुनौती बन के खड़ा है कि यह इलाका जो उसके पास पिछले पंद्रह सालों से है, यहाँ आज वह हिंदू मुसलमान के बीच नफरत का कार्ड खेल पाएगी या नहीं, इसका जवाब इस तरह से यहाँ के निवासी देते हैं।
मुसलमान तो हमारा भैया है, बराबर का है हमारा। बिना मुसलमान के हमारी गाड़ी नहीं चलने वाली। जो सत्ता कहती है कि मुसलमान हिंदू फलाना ठिकाना, बताओ एक पिंचर भी मुसलमान का लड़का लगा हुआ है, एक हवाई जहाज भी मुसलमान का लड़का बना रहा है।
हम इस समय यहाँ पर रालोद के ऑफिस में हैं, यहाँ जो रालोद का ऑफिस है, और यहाँ पर मौजूद लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि 2017 से लेकर 2022 के भीतर क्या अंतर आया है। आप लोग पहले भाजपा के साथ थे, अब ऐसा क्या हुआ कि आपने भाजपा का साथ छोड़ा? क्योंकि आ, आपकी पार्टी ने साथ छोड़ा या उनका कहना है कि जयंत जी रास्ता कुछ भटक गए हैं?
ऐसा जी, एक तो रोजगार नहीं मिल रहा इस सरकार के अंदर। अब हमारे जयंत चौधरी ये कह रहे हैं कि हमें हम तुम्हें इतना रोजगार देंगे, किसानों का साथ देंगे। किसान बे बेरोजगार कर दिया, कृषि में कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, ना कोई फसल का मूल्य मिल रहा, तो हमें तो अपने रालोद चाहिए।
अगर मान लीजिए जिस तरह से पिछली बार ये था कि रालोद और भाजपा, जैसे वो बता रहे हैं कि भाई पहले हम साथ साथ थे, दोबारा साथ साथ हो गए, फिर
हम उस बार भटक गए थे और इस बार हम भटकेंगे नहीं।
ऐसा क्या हुआ था पिछली बार जो भटक गए थे?
तो वो मोदी लहर आई थी, मोदी लहर में भटक गए जी, जो कि ये करेंगे और वो करेंगे, वो रोजगार देंगे, उन्होंने कुछ नहीं करा।
मोदी जी तो दूसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, तो कुछ तो फायदा हुआ होगा।
देखो जी, कुछ भी फ़ायदा ना दिख रहा हमें तो, हम तो वहीं के वहीं हैं और नीचे चले गए।
कि उन्होंने किसानों के लिए तीन कृषि कानून वापस ले लिए?
कृषि कानून कानून से क्या हो रहा, वो तो जब फसल की हमें लाभ ही नहीं मिल रहा, कोई मूल्य नहीं मिल रहा, तो क्या करें। बिल इतने बढ़ा दिए, बेरोजगार हो गए, बच्चों की नौकरी नहीं लग रही।
आप खेती करते हैं, क्या क्या उगाते हैं आप?
गेहूँ गेहूँ और धान उगाते हैं।
अभी कीमत में कितना अंतर है?
कीमत में तो जो कुछ भी ना, दो हज़ार में गेहूँ खरीद रहे हैं, दो हज़ार में तो इतनी तो लागत आ जाती बीघे में।
गेहूँ में जितना पैदा नहीं हो पाता उससे ज़्यादा लागत लग जाती है।
मेरा नाम रईसुद्दीन है, भमेड़े के रहने वाले हैं, ग्राम भमेड़ा का।
क्या काम करते हैं आप?
इलेक्ट्रॉनिक का काम करता हूँ जी।
ये बताएँ कि 2017 से अभी क्या अंतर आ गया है? अभी आप वोट देंगे 10 तारीख को।
जी 2017 से अंतर यो आया, खाने को तो दाने ना रहते, समझिए जी। और महँगाई इतनी हो गई है कि दस रुपये कमाएँगे, घर जाकर पता लगेगा दो सौ रुपये खर्चा है। दो सौ रुपये खर्चा क्यों? हमारी घरवाली बता देती है कि जी एक हज़ार रुपये का सिलेंडर आ गया और एक बच्चे ने पेट्रोल डलवा लिया उसमें मोटरसाइकिल में, अब तुम आप हम कहाँ से लाएँगे इतना पैसा?
मेन कहानी जो है बच्चों की बेरोजगारी की। बच्चे इतने बेरोजगार फिर रहे हैं, इतने बेकार फिर रहे हैं आज के दौर में। अब वे क्या करेंगे? वे चोरी करेंगे, क्या करेंगे वे? बदमाशी करेंगे, पेट कैसे भरेंगे वे?
आप कुछ हज़ार वैकेंसी निकालिए, कुछ लाख बच्चे उसमें अप्लाई करेंगे, सबको 200-500 रुपये एक एक बच्चा खर्च करेगा, दुनिया भर का पैसा गवर्नमेंट के पास जाएगा, उसके बाद पेपर लीक होगा और दोबारा से फिर दोबारा से परीक्षा होगी।
लाख नहीं करोड़।
करोड़ों लोग भरते हैं, तो इतना सारा पैसा आज गवर्नमेंट के पास है। एक भर्ती आई थी यूपी टेट 2012 में अखिलेश जी ने निकाली थी, उस वैकेंसी को बीच में रोक दी गई, कोर्ट में केस गया, कोर्ट ने बोला, इस गवर्नमेंट को बोला कोर्ट ने कि आपको अनुमति है कि आप इस भर्ती को पूरा कर सकते हैं, लेकिन आज तक वो भर्ती इन्होंने पूरी नहीं की। आज वो बहत्तर हज़ार बच्चों का तीन अरब रुपया गवर्नमेंट के पास है आज भी।
मोदी जी का जो विश्वास था ना लोगों पे, वो सब कुछ खत्म हो गया, उन्होंने कुछ भी नहीं करा।
लेकिन योगी जी ने तो बहुत सी नौकरियाँ दी है ना, उन्होंने तो इतने करोड़ों का पोस्टर लगा रखा है।
हमारे गांव में लगभग लगभग 500 के करीब लड़के हैं जो यंग लड़के हैं, आप जाके देख लीजिए, एक की भी नौकरी नहीं लगी है। जो फॉर्म निकलते हैं वो तो कैंसिल हो जाते हैं, कोई पेपर लीक हो जाता है।
आपका क्या नाम है, आप क्या करते हैं?
विकास नाम है जी मेरा, मैं पढ़ाई करता हूँ।
क्या पढ़ रहे हैं आप?
मैं जी बी ए कर, कर रहा हूँ इस बार, बैचलर ऑफ आर्ट।
अच्छा, क्या आप बनना चाहते हैं?
हाँ जी। अभी तक सपना तो हमारा आर्मी में जाने का था, लेकिन हमने 2020 में इंटर कर ली थी, उसके बाद तैयारी भी करी दो साल तक, अब 2022 आ गई, एक साल तैयारी करी है, लेकिन अभी तक कोई भर्ती नहीं आ पाई। उससे पहले से भी कोई भर्ती नहीं आ पाई है।
कौन व्यक्ति ऐसा जिसको जॉब मिलेगी, कंपनी में कहीं जॉब करेगा, जो उसे राशन की जरूरत है मैम, पाँच किलो राशन में किसके घर का काम हो जाएगा?
जो राशन में नमक देते हैं ना, वो नमक घुलता भी नहीं है मैडम, वो नमक घुलता भी नहीं है, वो एक डली है। वो मोदी जी को एक बार दिखाते हैं ना, अगर वो उनके खाने में खिलवाया जाए तो उनको उल्टी हो जाएगी। गांव के लोग उसको खा तो रहे हैं।
प्रचार का सबसे अच्छा तरीका यही है, दोनों की फोटो छाप के भेज रहे हैं, उनका प्रचार सामग्री के तौर पे कर-
अपना फोटो लगा देते हैं।
है तो ये पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह का गांव, लेकिन हापुड़ से यहाँ तक पहुँचने वाली सड़क भीषण गड्ढों से भरी हुई है। वह अपने आप में विकास की कहानी कह रही है और इसे लेकर बेहद नाराजगी यहाँ के लोगों में है।
विकास कहाँ है? आप भी हम बाबूगढ़ छावनी से आप लोग आए हो, ये विकास होता है? पेट्रोल देख लो, डीजल देख लो, तीन सौ रुपये में बाइक गाजियाबाद चली जाती थी, हज़ार रुपये में गाड़ी चली जाती थी गाजियाबाद, और डबल हो गया।
लेकिन आपके लिए राम मंदिर भी तो बना दिया।
वो सबसे पहले ठीक है, राम मंदिर बना दिया, वो धर्म का काम है, अच्छी बात है, और भी मंदिरें बने हैं, बनेंगे आगे भी, पर विकास तो होना चाहिए। जाए कैसे, पेट्रोल तो हमारे पास है नहीं, कैसे जाए अयोध्या देखने के लिए?
मैम, राम मंदिर की जो आप कह रहे हो ना, बना दिया, इनका गाना चला है, हम राम को लाए हैं।
ये राम के लिए क्या है?
तो हमारा अस्तित्व 2014 के बाद अगर हम हिंदू बने हों तो सर्टिफिकेट हम इनसे लें। ये अगर राम है लेकर आ रहे हैं तो सबसे बड़ा फर्जीवाड़ा तो यही कर रहे हैं। राम ये ये कैसे लेकर आ गए? राम हमारा है, हिंदुओं का भी है, मुस्लिम के भी है, सबके है राम। और इन्होंने पच्चीस रुपये गन्ने पे बढ़ाए मैम, पाँच साल में बढ़ाए, और पाँच रुपये साल बढ़ाए, अगर चीनी पे बढ़े छः रुपये बढ़े, पाँच पैसे कुंटल के बढ़ाए मैम। ये बेवकूफ़ बनाने की राजनीति कर रहे हैं, सत्यता आए, सत्यता की बात नहीं कर रहे। हिंदू का सर्टिफिकेट हम इनसे तो लेंगे नहीं।
पाँच सालों में क्या अच्छा हुआ, क्या बुरा हुआ?
सब्सिडी भी नहीं आ रही, अठारह रुपये को ला रहे हैं बस।
अच्छा, कुछ नहीं आ रही।
फिर चार सौ पाँच सौ तो भी है, सब्सिडी तीन सौ रुपया की आती, कुछ नहीं आ रहा। सबलन सो आफत गरीब आदमी की है।
चौधरी चरण सिंह का गांव नूरपुर और इससे सटा हुआ दूसरा गांव जो मुस्लिम बहुल गांव है, इन दोनों जगह से एक ही आवाज़ बहुत साफ है कि 2014, 2017, 2019 में जो कार्ड चला वो 2022 में नहीं चलेगा। और इसे बहुत बुलंदी से बुजुर्ग के साथ साथ नौजवान कह रहे हैं कि इस बार असली विकास पर वोट होगा, सिर्फ असली विकास ही पर वोट नहीं होगा। जिस तरह से धर्म के नाम पर लड़ाने की कोशिश की जा रही है, उस कोशिश का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा और शायद यहाँ के लोगों का माना, जो दावा है उसे माना जाए तो लगता है कि यहाँ पर जो गठबंधन के प्रत्याशी हैं उनकी जीत तकरीबन सुनिश्चित है। इस गांव की धरती कम से कम यही कह रही है।